Hello friends, welcome back to own channel stock market funda में। अब और एक बात दोस्तों बताना चाहूँगा जो रिटेल निवेशक है, जैसे कि मैंने आपको कल भी बताया था मिड कैप के स्टॉक्स फॉल करे डेफिनेटली, लेकिन दोस्तों होता क्या पता है, माइंडसेट रिटेल निवेशक क्या होता है, जो स्टॉक ऊपर जा रहे हैं कंटिन्यूसली उसको लॉन्ग टर्म के लिए देखने की कोशिश करते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए सोचते हैं, लेकिन जो स्टॉक यहाँ पे फॉल करता है, ठीक है, उसको नहीं देखते हैं, ठीक है। जैसे कि सिंपल सा मैं एग्जांपल आपको बताना चाहूँगा, मेरे को बहुत सारे व्यूअर्स की क्वेरी आ रही थी कि सर CDSL को लॉन्ग टर्म के लिए ले, CDSL को लॉन्ग टर्म के लिए ले। तो अगर आप हमारे पुराने फॉलोअर्स हैं तो मैंने आपको CDSL का स्टॉक यहाँ पे सिक्स हंड्रेड या सेवन हंड्रेड के आसपास से दिया था। ये स्टॉक काफी बड़ा हाई मार चुका है और बाद में मैंने आपको बोला भी था स्टॉक ESM के लिस्ट के अंदर आ चुका है, आपको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। अब यहाँ पे फॉल कर सकता है स्टॉक और गिर सकता है, और आप देखोगे स्टॉक यहाँ पे गिरा भी, बाद में स्टॉक ऊपर आया और फिर से अभी गिरना स्टार्ट कर रहा है, ठीक है। तो अभी दोस्तों होगा क्या बताएं, जब ये स्टॉक 1200 का स्टॉक है यहाँ पे 1000 पे आ जाएगा ना, ठीक है, तो अभी कोई पैनिक बहुत ज़्यादा नहीं करेगा क्योंकि उनके पोर्टफोलियो में सिर्फ चार परसेंट का लॉस है या पाँच परसेंट का लॉस है। लेकिन जब ये लॉस दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट हो जाएगा ना, जब ये स्टॉक वन थाउजेंड पे आएगा तभी क्वेश्चन आएंगे सर अभी क्या करूँ, अभी क्या करूँ। सी हमेशा बात बताता हूँ कि अगर आपको मोमेंटम स्टॉक को कैच करना है ना, ठीक है, तो वो लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक नहीं होते। मोमेंटम स्टॉक को मोमेंटम के लिए पकड़े, अगर वो लॉन्ग टर्म पकड़ने जाओगे तो आप टॉप पे फंस जाओगे, ठीक है। टॉप जो होता है वहां पे फंसते हैं, फिर डेफिनेटली क्वेश्चन आते हैं कि सर अभी क्या करो। हमेशा ध्यान में रखिए जो स्टॉक मोमेंटम करते हैं उसको मोमेंटम के लिए लेना चाहिए, लॉन्ग टर्म के लिए नहीं लेना चाहिए। ओके, तो डेफिनेटली CDSL पॉजिटिव है, लेकिन जब ये वन थाउजेंड पे आएगा ना, डेफिनेटली मैं यहाँ पे देखूंगा एक कमेंट तो डेफिनेटली आएगी। ओके, तो दोस्तों पॉइंट ये ध्यान में रखिएगा कि आपको यहाँ पे कौन से लेवल पे देखना चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए। ओके, और यहाँ पे अगर पूछने जाए सर यहाँ पे CDSL के अंदर क्या हो सकता है, मेरे हिसाब से और वीक हो सकता है और स्लो एंड स्टेडीली। अभी दोस्तों एक दो दिन जंप भी आए ना तो मैं यहाँ पे सजेस्ट नहीं करूंगा खरीदारी करने का, क्योंकि उसके बाद फॉल और कर सकता है, ये सिर्फ पुल बैक का जंप है। ओके, और फटाफट यहाँ पे दोस्तों कुछ न्यूज़ देख लेते हैं। एफआई की डेटा, एफआई यहाँ पे 343 करोड़ की सेलिंग की है, डीआई यहाँ पे 266 करोड़ की खरीदारी की है। तो एफआई यहाँ पे नेट सेलर फिर से दिखाई दे रहे हैं, यानी कि छोटी सी सेलिंग यहाँ पे कंटिन्यू है। अब दोस्तों यहाँ पे ये मार्केट थोड़े सेंटीमेंट नेगेटिव कर सकते हैं क्योंकि एफआई यहाँ पे सेलिंग स्टार्ट कर ली है। ओके, और ये नेगेटिव सेंटीमेंट आप खुद यहाँ पे मिड कैप के अंदर देख रहे हैं और यहाँ पे बैंक निफ्टी के अंदर भी आप यहाँ पे देख रहे हैं। ओके, तो पॉसिबल दोस्तों मेरे हिसाब से चांसेस है यहाँ पे अभी थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग शायद मार्केट के अंदर आ सकते हैं, वो भी लार्ज कैप के अंदर, क्योंकि ऑलरेडी बहुत ज़्यादा मोमेंटम कर चुके हैं। अब बात करनी चाहिए दोस्तों CANARA BANK के अंदर, तो CANARA BANK यहाँ पे क्यूआईपी लाता हुआ दिखाई दिया पच्चीस सौ करोड़ की और सेट प्राइस है यहाँ पे one fifty five point fifty eight rupees per share. तो यहाँ पे एक बार CANARA BANK देख लेते हैं, ठीक है। अब दोस्तों एक लॉजिक बताऊंगा, वो ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही बहुत ही बेस्ट लॉजिक है। एक बार पहले स्टॉक के लेवल्स देख लेते हैं, ठीक है।
स्टॉक का लेवल्स कौन सा है दोस्तों? यहाँ पे 152 के प्राइस के आसपास है। और यहाँ पे कौन सी प्राइस है? क्यूआईपी 155, यानी कि स्टॉक क्यूआईपी की प्राइस से नीचे ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। तो होगा क्या दोस्तों, मान लीजिए आप यहाँ पे क्यूआईपी के अंदर निवेश करते हैं, बड़े प्लेयर निवेश करते हैं, तो उनको तो स्टॉक लोअर प्राइस पे मिल रहा है ना, वो क्यूआईपी की प्राइस पे क्यों इन्वेस्ट करना चाहेंगे, ठीक है। उनको तो यहाँ पे तीन रुपए कम प्राइस पे मिल रहा है, ओके। तो एक चांस हो जाता है कि यहाँ पे शायद एक पुल बैक स्टॉक के अंदर आ सकते हैं मेरे हिसाब से, ओके। तो स्टॉक का जो सपोर्ट हो चुका है वन फोर्टी सेवन से लेके वन फिफ्टी का है, तो अगर, अ, अगर कोई यहाँ पे किसी ने होल्ड करके रखा है, ठीक है, कोई लॉस के अंदर है, मान लीजिए किसी ने ऊपर के लेवल से लेके रखा है, तो 147, 148 के आसपास ऐड कर सकते हैं स्टॉक को, यहाँ पे 160 के आसपास, 155, 160 के आसपास बेच सकते हैं, ओके। लेकिन दोस्तों ये सिर्फ ट्रेडर्स के लिए है, रिटेल निवेशकों को फ्रेश खरीदारी करने की बिल्कुल भी सलाह नहीं है, क्योंकि वो निकलना नहीं जानते, वो एग्जिट करना नहीं जानते, ओके। तो ये उनके लिए नहीं है, ओके। और बात करेंगे दोस्तों जाइडस कैडिला के बारे में, तो उनको यहाँ पे एक कैंसर का ड्रग अप्रूवल मिल चुका है, अगर आप यहाँ पे देखने जाइए, ठीक है। तो न्यूज़ काफी तक पॉजिटिव है और शायद यहाँ पे कैडिला का स्टॉक मे बी कल ऊपर जा सकते हैं। तो एक बार यहाँ पे कैडिला का स्टॉक देख लेते हैं। अब दोस्तों मैं यहाँ पे एक वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, और यहाँ पे कुछ बॉटम स्टॉक आप फिर से आपको बताऊंगा जो आप लॉन्ग टर्म के लिए देख सकते हैं, ठीक है, मोमेंटम के लिए नहीं, स्विंग ट्रेड के लिए नहीं, लॉन्ग टर्म के लिए, ठीक है। तो उसमें आपको कुछ स्टॉक्स की लिस्ट बताऊंगा और मेरे हिसाब से वो स्टॉक जो लॉन्ग टर्म ट्रेडर्स है, ठीक है, वो मेरे हिसाब से डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि हमेशा ध्यान में रखिए बॉटम आउट स्टॉक को चूज करना चाहिए, आपको अच्छे रिटर्न मिल सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए डेफिनेटली, ओके। तो अगर आप देखने जाए तो यहाँ पे स्टॉक सपोर्ट के पास है और मेरे हिसाब से कल ये स्टॉक बाउंस कर सकता है और ये लॉन्ग टर्म का बेस्ट कैंडिडेट हो जाता है। अगर किसी ने ऑलरेडी लेके रखे तो होल्ड कर सकते हैं और कोई खरीदना चाहते हैं, लेकिन एक साल के लिए ध्यान में रखना होगा, ठीक है। स्टॉक में थोड़ा फॉल में भी हो सकता है, स्टॉक अगर आता है मैक्स टू मैक्स 480 के आसपास आ सकते हैं, इससे नीचे जाना डेफिनेटली मेरे हिसाब से मुश्किल हो सकता है। तो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कीजिए, काफ़ी अच्छा स्टॉक है, आपको बहुत जल्द अच्छे रिटर्न मिल सकते हैं, ओके। अगर कैपलिन पॉइंट के बारे में बात करनी चाहिए तो यहाँ पे कैपलिन पॉइंट को भी यहाँ पे एक अप्रूवल मिल चुका है, जो मैन्युफैक्चरिंग साइट है, ठीक है, उनके लिए यहाँ पे उनको अप्रूवल मिल चुका है। तो यहाँ पे कैपलिन पॉइंट के लिए भी काफ़ी तक पॉजिटिव है कि उनकी साइट के लिए अप्रूवल मिल चुका है, तो स्टॉक शायद यहाँ पे अप अपसाइड पे जा सकता है। तो एक बार देख लेते हैं। ओके, ये दोस्तों स्टॉक यहाँ पे ब्रेक कर चुका है जो 20 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है। तो ये जो बिग बुल पैटर्न फॉलो करा था, अगर आप ध्यान से देखोगे, ठीक है, ट्वेंटी डे वहाँ पे सपोर्ट, फिर यहाँ पे एक सपोर्ट, फिर यहाँ पे एक सपोर्ट, फिर वर्टिकल मोमेंटम और ट्वेंटी डे में ब्रेक। ओके, तो यहाँ पे कुछ बायर्स एक्स्ट्रा आए थे, फिर यहाँ पे ब्रेक कर चुका है, तो स्टॉक्स थोड़ा और फॉल कर सकता है। स्टॉक यहाँ पे 760 या सेवन, सेवन हंड्रेड तक जा सकता है, ठीक है। तो कल पुल बैक आए तो पुल बैक में एंट्री नहीं करनी है, ये स्टॉक बाद में फॉल कर सकता है, ये थोड़ा ध्यान में रखिएगा, ओके। हालांकि लॉन्ग टर्म के लिए बेस्ट जैकपॉट स्टॉक हो चुके हैं, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए अभी अवॉइड कीजिएगा। स्टॉक का बेस्ट लेवल हो जाता है सिक्स हंड्रेड रुपीज़ पे, वहां पे एक साल के लिए डेफिनेटली एंट्री कर सकते हैं।
और दोस्तों one of the best question in market कि यहाँ पे सर IT stock यहाँ पे क्यों अपसाइड जा रहा है, क्यों इतनी बड़ी मोमेंटम आ रही है? क्योंकि अब टेक महिंद्रा देखो वो भी मोमेंटम कर रहा है, टीसीएस देखो, विप्रो देखो, इन्फोसिस, ये सभी मोमेंटम कर रहे हैं। तो क्या हो रहा है? सी सभी जो IT stock है ना, ठीक है, वो IT stock के नंबर बहुत ही खतरनाक है। और यहाँ पे रेटिंग जो एजेंसी होती है, जैसे कि बड़ी बड़ी रेटिंग एजेंसी नोमुरा हो गया, तो ऐसी रेटिंग एजेंसी ने यहाँ पे बड़े टारगेट दिए है। इसकी वजह से रिजल्ट और रेटिंग एजेंसी की वजह से स्टॉक मोमेंटम कर रहे हैं। तो दोस्तों एक जैकपॉट मंत्र बताना चाहूंगा, वो ध्यान से सुनेगा, ठीक है। होता क्या है, ये जो रेटिंग एजेंसी होती है ना, मैं दोस्तों जनरली विश्वास नहीं करता। क्यों? क्योंकि जब आपको पता था मार्केट जो क्रैश आया था मार्केट के अंदर, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे एसबीआई का स्टॉक, एसबीआई, ठीक है, वो स्टॉक यहाँ पे 160 150 पे पहुंच चुका था। और ये रेटिंग एजेंसी पता है क्या बोल रही थी, स्टॉक को नहीं खरीदना चाहिए, आपको लाइफ में नहीं खरीदना चाहिए, बैंकिंग स्टॉक को ऊपर आने में बहुत सालों निकल सकते हैं, दो साल, तीन साल, चार साल निकल सकते हैं, ठीक है। और हुआ क्या दोस्तों पता है, दो करीब करीब max to max one month के बाद 150 का स्टॉक आप देखोगे ना, ठीक है, तो 180 पे पहुंच चुका था एसबीआई का, एसबीआई का स्टॉक, ठीक है। उसके एक महीने बाद यानी कि टोटल टू मंथ्स के अंदर ये स्टॉक यहाँ पे 250 पे पहुंच चुका था। ओके, कौन सा? एसबीआई का स्टॉक। फिर दोस्तों पता है क्या होता है, स्टॉक जब ये 400 पे पहुंचे ना, 380, 350, उसके बाद यहाँ पे रेटिंग एजेंसी के यहाँ पे अपर टारगेट आना स्टार्ट कर दिया है। ओके, तो होता क्या दोस्तों, मैं हमेशा आपको यही बोलता हूँ, ये रेटिंग एजेंसी बहुत आपको ज्यादा कंफ्यूज करवाती है, तो मैं सजेस्ट बिल्कुल भी नहीं करता कि आपको टॉप पे खरीदना चाहिए, बॉटम पे खरीदिए, ज़्यादा आपको पैसे मिल सकते हैं। और मैंने आपको ये जो टेक महिंद्रा का स्टॉक था, पता है आपको यहाँ पे 950 से बताया था। ओके, फिर स्टॉक यहाँ पे 1080 पे गया था, शायद आपको यहाँ पे पता हो, ठीक है, 1050, 1060 पे गया था, फिर से ये स्टॉक फॉल किया था। और यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे थे कि सर अभी क्या करूँ, मैं फंस गया, लूट गया, बर्बाद हो गया। लेकिन आप देखोगे स्टॉक ने बहुत बार बॉटम बनाया और ये स्टॉक अभी नया हाई टच कर रहा है। ओके, तो दोस्तों ये डेफिनेटली सवाल आते हैं, लेकिन मैं सिर्फ ये सजेस्ट करता हूँ अच्छे स्टॉक को बॉटम पे कैच कीजिए, बहुत ही अच्छे खासे रिटर्न आपको मिल सकते हैं। ओके, क्लियर। और हालांकि दोस्तों मैं अभी बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करता आपको टॉप पे खरीदना चाहिए, क्योंकि वर्टिकल मोमेंटम है और हमेशा वर्टिकल मोमेंटम फॉल करती है और बड़ा फॉल आएगा ना तो लॉन्ग टर्म सीधा सबके घर पे चला जाएगा और कोई लॉन्ग टर्म के लिए नहीं पूछेगा। ओके, ये डेफिनेटली दोस्तों जैकपॉट मंत्र है, मैं आपको बताना चाहूंगा। मेरे को यहाँ पे एक क्वेरी आई थी AFFLE के बारे में, ठीक है। AFFLE का स्टॉक सर लॉन्ग टर्म के लिए लूं, लॉन्ग टर्म के लिए लूं, आप खुद दोस्तों देख सकते हैं मार्च से ये स्टॉक कंटिन्यूसली गिर रहा है, ठीक है। अभी सवाल आता है कि सर ये और कितना गिरेगा, अभी क्या करूं, अभी क्या करूं, मैं तो फंस गया यहाँ पे AFFLE के स्टॉक के अंदर, डिक्सॉन के अंदर, ठीक है। ये डेफिनेटली क्वेश्चन आते हैं। सी हमेशा ध्यान में रखिए स्टॉक की एक वैल्यूएशन होती है, ठीक है। कोई भी स्टॉक चांद पे नहीं जाएगा। आईआरसीटीसी भले यहाँ पे ऊपर जा रहा है लेकिन वो भी उसकी एक वैल्यूएशन है कि ना, वो स्टॉक भी पिटेगा, ठीक है। तो जो बोल रहे हैं ना कि सर आईआरसीटीसी चार हज़ार पाँच हज़ार, वो मतलब उनके वो घर पे चले जाएंगे टारगेट, ठीक है। बोलते हैं ना कि चना वाला या तो यहाँ पे पान वाला भी वो यहाँ पे टारगेट देना स्टार्ट कर देते हैं कि ये स्टॉक यहाँ पे चांद पे जाने वाला है, ठीक है। वो कब टारगेट देगा, जब मार्केट अपने ऑल टाइम हाई के आसपास होते हैं, तो वो सभी टारगेट देते हैं, ठीक है। जब ऐसे टारगेट यहाँ पे चना वाले पान वाले से आते हैं ना, तो पता चल जाता है कि मार्केट ओवरबॉट जोन में है, क्योंकि किसी को पता नहीं, लेकिन यहाँ पे सजेशन देने आ जाते हैं।
आपको समझ में आ रहा है मैं क्या आपको समझा रहा हूँ? ओके, तो दोस्तों ये बेसिक सा लॉजिक है, आपको कोई पैनिक करने की जरूरत नहीं है, नॉर्मल सा चीज़ है। लेकिन हमेशा ध्यान में रखिए स्टॉक अगर अपसाइड मोमेंटम करना स्टार्ट कर दे तो स्टॉक के अंदर आप एंट्री फीस से कर सकते हैं। और अफवेल अभी भी पॉजिटिव है दोस्तों, छोटी मोटी प्रॉफिट बुकिंग आती है, 2000 का स्टॉक 6000 पे चला गया था तो थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आएगी, ठीक है। ये नॉर्मल सा लॉजिक है, कोई भी स्टॉक चांद पे नहीं जाएगा इनिशियली, ओके। और बात करें यहाँ पे अपोलो हॉस्पिटल के अंदर, तो दोस्तों अपोलो हॉस्पिटल दो दिन के अंदर यहाँ पे 20% का हाई क्रॉस कर चुका है। रिजल्ट के बाद बहुत ही बढ़िया मोमेंटम है, लेकिन मैं सजेस्ट करता हूँ कि अगर किसी के पास अपोलो हॉस्पिटल है 40% का प्रॉफिट बुक कीजिए। बाकी ऐसा हो तो होल्ड डेफिनेटली कर सकते हैं, लेकिन एटलीस्ट दोस्तों मार्केट गिरने से पहले, जैसे कि अफेल गिरा था, ठीक है, गिरने से पहले थोड़ा प्रॉफिट बुक कर लीजिए, क्योंकि गिरने के बाद यहाँ पे बहुत सारे लोग सवाल आएंगे, क्योंकि गिरने के बाद यहाँ पे 20% गिरने के बाद बाद में सवाल आएंगे सर अभी क्या करूं, ओके। इससे बेटर 40% प्रॉफिट बुक कीजिए अपोलो हॉस्पिटल के अंदर एग्जिट। तो दोस्तों ये सभी यहाँ पे, अ, न्यूज़ की वजह से कल स्टॉक फोकस में रह सकते हैं। और फटाफट यहाँ पे स्टॉक ले लेते हैं SAIL, G M M, I F L securities and B E P L का स्टॉक। ओके, फर्स्ट ले लेते हैं यहाँ पे सेल का स्टॉक। सी सेल यहाँ पे राकेश झुनझुनवाला ने लिया है, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने आपको सजेस्ट किया था, फिर स्टॉक 125 से 144 पे गया, सब लोगों ने 144 पे एंट्री की। और अभी भी मेरे को सवाल आ रहे सर ये पीटा क्यों है, इससे अच्छा तो मैं टाटा स्टील ले लेता, इससे अच्छा तो मैं फलाना ले लेता, ठीक है, अब वेदांता ले लेता। फिर वेदांता देखोगे तो न्यूज़ की वजह से 10% क्रैश कर गया। तो ये नॉर्मल सा है, ये क्रैश आएंगे, फॉल आएंगे, ठीक है। आपको क्या माइंडसेट है ये आपको ध्यान में रखना है। शॉर्ट टर्म का व्यू है, लॉन्ग टर्म का व्यू है। शॉर्ट टर्म का व्यू है ट्रेडिंग स्टॉक लो, स्टॉप लॉस रखो, एग्जिट कर जाओ। रिटेल निवेशक को ट्रेडिंग स्टॉक नहीं लेना है क्योंकि आपको एग्जिट करना नहीं आता है, मैं लिख के बोलता हूँ नहीं आता है आपको, ठीक है। फिर क्वेश्चन आ जाते हैं कि सर अभी क्या करूँ, ओके। अब सवाल आता है कि सर ये कितना और फॉल करेगा। सी मेरी सबसे 125, 124 तक मैक्स आ सकता है और ये स्टॉक बहुत ही जल्द फिर से एक मोमेंटम स्टार्ट करेगा। सिर्फ ये रेजिस्टेंस फेस करे, ठीक है। अगर आप देखोगे 150 का और 144 का एक रेजिस्टेंस है, वो थोड़ा और फेस करा है तो टाइम में भी ले सकता है। जैसे ही ब्रेक करेगा स्टॉक फिर से एक अपसाइड मोमेंटम स्टार्ट करेगा, ओके। तो डाउन साइड डेफिनेटली रिस्ट्रिक्टेड है, अपसाइड यहाँ पे, अ, स्टॉक और ऊपर जा सकते हैं, ये आप ध्यान में रख सकते हैं, ओके। और GMM की बात करने जाए तो यहाँ पे GMM का स्टॉक देख लेते हैं। सी GMM का स्टॉक के यहाँ पे देखने जाए तो यहाँ पे रिजल्ट वीक है, फिर से कंपनी का जो वन टाइम एडजस्टमेंट कुछ आया था, ओके, तो उसकी वजह से यहाँ पे, अ, स्टॉक और फॉल करता हुआ दिखाई दिया और 200 डेमा ये स्टॉक ने ब्रेक कर लिए हैं। तो मेरे हिसाब से दोस्तों ये स्टॉक के जो फॉल है वो यहाँ पे 4000 तक फिर से आ सकते हैं, ओके, 4000 तक ये स्टॉक आ सकता है फिर से। और मेरे हिसाब से आपको स्टॉक होल्ड करना चाहिए अभी भी, अगर आपका लॉन्ग टर्म का नजरिया है। मैं दोस्तों अभी भी इंटैक्ट हूँ स्टॉक के लेवल्स के अंदर, स्टॉक के टारगेट के अंदर, और मैं सीरियसली बोलना चाहता हूँ ये स्टॉक मेरे पोर्टफोलियो के अंदर है, मैं यहाँ पे नहीं बेचने वाला ये स्टॉक, ठीक है। ये स्टॉक जब चांद पे जाएगा ना 10,000 पे, तब ये सभी लोगों के सवाल आएंगे सर अभी क्या करूँ, एंट्री करूँ, अभी एंट्री करूँ। अब बॉटम पे तो मेरे हिसाब से कोई, अ, दुनिया में कोई बंदे नहीं है जो बॉटम पे आके खरीदेंगे स्टॉक को, ठीक है, लेकिन वो लोग ऊपर जाके सब खरीदेंगे।
ओके, तो मैं सजेस्ट करता हूँ दोस्तों पोर्टफोलियो अलग बनाए, ट्रेडिंग स्टॉक अलग रखिए, दोनों अलग अलग पोर्टफोलियो में रखें, और ऐसे स्टॉक जो लॉन्ग टर्म के लिए होते हैं वो पोर्टफोलियो आपको दिखना ही नहीं चाहिए, क्योंकि वो एक या दो साल या तीन साल के लिए होते हैं जो अच्छे रिटर्न दे के जाते हैं। ठीक है, शॉर्ट टर्म में डेफिनेटली प्रॉफिट बुकिंग आएगी, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ओके, और बात करनी चाहिए तो ये मैक्सिमम फोर थाउजेंड पे आ सकते हैं, थोड़ा वेट कीजिएगा एवरेज करने के लिए, पहला स्टॉक को कंसोलिडेट करने दीजिए। ठीक है, ऐसे कंसोलिडेट करेगा स्टॉक अगर आप यहाँ पे देखने जाए, ठीक है, ये जो कंसोलिडेशन है ऐसे स्टॉक कंसोलिडेशन करेगा, फिर स्टॉक रिजल्ट के बाद अगर मोमेंटम करता है तो हम लोग फिर से ऐड करेंगे, लेकिन अभी के लिए थोड़ा वेट कर लीजिएगा स्टॉक को एवरेज करने के लिए। ओके, और बात करनी चाहिए पे IIFL and BEPL, see IIFL securities की बात करनी चाहिए तो IIFL सिक्योरिटीज ऑलरेडी पीट चुका है। मैंने आपको बताया था कि स्टॉक आपको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए 125, 124 से आसपास। मैंने बहुत सारे हमारे व्हाट्सएप मेंबर को भी बताया था कि आप यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लीजिए, इवन मैंने शायद यूट्यूब में भी बताया था, ठीक है, I don't know किसी ने किया होगा कि नहीं। 70 से बताया था, 124 पे चला गया था, प्रॉफिट बुक नहीं किया है, तो मेरे हिसाब से पुल बैक के अंदर प्रॉफिट बुक कर लीजिए। 100 का लेवल ब्रेक कर चुका है, एएसएम लिस्ट के अंदर था बीच में, तो ये स्टॉक मेरे हिसाब से अभी आपको प्रॉफिट बुक करके एग्जिट कर लेना चाहिए। स्टॉक थोड़ा और फॉल कर सकता है, 80 के आसपास में भी आ सकता है अगर 90 को ब्रेक किया। ओके, तो लॉन्ग टर्म के लिए डेफिनेटली स्टॉक है, लेकिन शॉर्ट टर्म में वीकनेस है और स्टॉक और नीचे आ सकता है, ये आपका माइंडसेट क्लियर कट होना ही चाहिए। ओके, और BEPL के बारे में बात करें तो BEPL का स्टॉक यहाँ पे वन एटी टू के आसपास है। अब दोस्तों ये स्टॉक यहाँ पे सपोर्ट के आसपास ये ट्रेड कर रहा है, ठीक है, तो अभी होल्ड किया जा सकता है, सपोर्ट को है, आ, मतलब माफ कीजिएगा 160 180 के आसपास सपोर्ट है। अगर आपका नजरिया यहाँ पे तीन से छह महीने के लिए है तो डेफिनेटली होल्ड कर सकते हैं। थोड़ा कंसोलिडेट कर रहा है, फिर से स्टॉक अगर मोमेंटम करेगा तो फिर से एक स्टॉक रॉकेट बन सकता है। अगर ट्रेडर है, स्टॉप लॉस इंटरेस्टेड है, मान लीजिए स्टॉप लॉस में आप इंटरेस्टेड है रखना चाहते हैं, 189 के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट कर देता है 15 मिनट, तो आप यहाँ पे एग्जिट कर सकते हैं स्टॉक में से और आप एंट्री कर सकते हैं 160 के आसपास। ओके, तो ये ध्यान में रखिएगा, ट्रेडर है, लॉन्ग टर्म ट्रेडर 160 के आसपास ऐड कर सकते हैं स्टॉक को। डन। तो चलिए दोस्तों मैं वीडियो क्लोज करता हूँ। आई होप वीडियो पसंद आएगा, वीडियो समझ में आएगा और हमारी एनालिसिस आपको समझ में आएगी, पसंद आएगी। ओके, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।